इस क्वेश्चन को आप ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन की मदद से भी समझ सकते हैं, इक्वेशन की मदद से भी समझ सकते हैं आइंस्टाइन की, और इसको ओरली भी समझा जा सकता है इस क्वेश्चन को। चलो मैं आपको आइंस्टाइन की इक्वेशन की मदद से इसको समझा देता हूँ। क्या है क्वेश्चन? आपसे कह रहा है कि आपके पास कोई एक फोटो सेंसिटिव सरफेस है, उसके लिए threshold wavelength lambda note है, बात सही है। अब threshold wavelength जो होती है ये मैक्सिमम वेवलेंथ होती है जिस पर फोटो इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉन्स का एमिशन होता है। अगर इससे ज़्यादा वेवलेंथ डालोगे तो फोटो इलेक्ट्रॉन्स नहीं निकलेंगे, तो ये मैक्सिमम वेवलेंथ है। अब आपसे कह रहा है does the photo emission occur if the wavelength lambda of the incident radiation is. हमसे कह रहा है फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन होगा अगर वेवलेंथ जो है वो लैम्डा नोट से ज़्यादा हो जाए। अब मुझे एक बात बताओ, लैम्डा नोट से अगर ज़्यादा हो गई तो फोटो इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉन्स का एमिशन नहीं होगा, क्योंकि लैम्डा नोट ये मैक्सिमम वेवलेंथ होती है किसी भी फोटो सेंसिटिव सरफेस के लिए कि वो इलेक्ट्रॉनों को अपने अंदर से एमिट करा दे। उससे ज़्यादा अगर आपने और वेवलेंथ डाली तो फिर फोटो इलेक्ट्रॉन्स का एमिशन नहीं होता। अब आप कहोगे तो आप रटी रटाई लैंग्वेज बता रहे हो, तो मैं आपको आइंस्टाइन इक्वेशन की मदद से समझाता हूँ। तो आपके पास आइंस्टाइन इक्वेशन थी क्या? वो ये थी कि मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी जिसको आप के मैक्स कहते हो, ये था एच न्यू माइनस के एच न्यू नोट। अब आप न्यू जो है जिसको आप फ्रीक्वेंसी बोलते हो, इसको आप वेवलेंथ की टर्म में तोड़ दो तो ये हो जाएगा H C upon lambda naught. Lambda naught बना, लैम्डा नोट, ओहो लैम्डा नोट तो तब आएगा जब यहाँ नोट होगा, तो यहाँ लैम्डा, ये हो जाएगा H C upon lambda naught. H C मैंने कॉमन ले लिया, one upon lambda minus one upon lambda naught. अब देखो क्या होगा, एलसीएम ले लो, एच सी ऊपर ऐसे रहेगा, नीचे हो जाएगा lambda into lambda naught, cross multiplication lambda naught minus के लैम्डा। अब आपके पास ये के मैक्स आ चुका है, ठीक है, तो ये इक्वेशन बनी। अब मुझे एक बात बताओ, काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम होगी या फिर काइनेटिक एनर्जी होगी? तो काइनेटिक एनर्जी किसी फोटो इलेक्ट्रॉन्स के पास अगर होती है तो इसका मतलब ये है कि फोटो इलेक्ट्रॉन निकला है। तो ये तभी पॉसिबल है ना कि जब लैम्डा से छोटी वेवलेंथ आप डालो, क्योंकि लैम्डा माइनस लैम्डा नोट, अगर मैं यहाँ पर कहूँ इफ पहली वाली कंडीशन के हिसाब से कि लैम्डा जो है लैम्डा नोट से ज़्यादा हो गया, लैम्डा नोट से ज़्यादा हो गया लैम्डा, तो काइनेटिक एनर्जी जो है के मैक्स ये निगेटिव नहीं आ जाएगी। देखो आप निगेटिव आ जाएगी क्योंकि ये वैल्यू आप बहुत ज़्यादा कर रहे हो, ये छोटी रह गई, तो कम में से जब ज़्यादा को माइनस करोगे तो वैल्यू निगेटिव में आ जाएगी, और kinetic energy maximum maximum kinetic energy negative आ जाएगी, तो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी निगेटिव हो नहीं सकती। जब नहीं हो सकती तो इसका मतलब ये है कि फोटो इलेक्ट्रॉन का एमिशन नहीं हो सकता। तो अगर मैं लैम्डा को ज़्यादा ले रहा हूँ लैम्डा नोट से, तो कोई फोटो इलेक्ट्रॉन का एमिशन नहीं होगा। सेकेंड कंडीशन में अगर मैं ये कह रहा हूँ कि if लैम्डा नोट ज़्यादा है लैम्डा से, तो यहाँ पर काइनेटिक एनर्जी जो है जिसको आप मैक्सिमम कहते हो ये पॉजिटिव आ जाएगी। इससे ये पता चल जाएगा कि फोटो इलेक्ट्रॉन्स का एमिशन होगा। तो होप सो आपको समझ में आ गया होगा। मैंने वेरी शॉर्ट क्वेश्चन, सिर्फ शॉर्ट क्वेश्चंस वो लिए हैं जो लगातार किसी न किसी एग्जाम में आए हैं। वो क्वेश्चंस नहीं लिए जो नहीं आए, वो क्वेश्चन लिए जो एग्जाम में आए हैं। हैं तो बहुत सारे, लेकिन वो क्वेश्चन पिक करे हैं जो आए हैं बोर्ड एग्जाम में। तो तैयार रहें आप लोग भी।